पीएम नरेंद्र modi ने लोकसभा चुनाव परिणाम आने के बाद कहा, प्रचंड बहुमत के बावजूद भी मैं कभी भी बद इरादे और बदनीयती से काम नहीं करूंगा। सार्वजनिक रूप से मेरे जीवन का एक एक पल और एक एक कण देशवासियों के लिए समर्पित है। वे दिल्ली स्थित पार्टी के मुख्यालय में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि मैं देशवासियों को भरोसा दिलाना चाहता हूं कि सार्वजनिक रूप से जो बातें करता हूं उसे निभाने के लिए हर संभव प्रयास करता हूं। उन्होंने ये भी कहा कि उनके लिए देश का संविधान सर्वोपरि है और वे उसका मान सदैव बरकरार रखेंगे, देश के संविधान के अनुसार ही काम करेंगे। उन्होंने पार्टी की ऐतिहासिक जीत के लिए पन्ना प्रमुख से लेकर राष्ट्र प्रमुख को बधाई दी और अभिनंदन किया। उन्होंने कहा कि हम दो से दोबारा सत्ता में पहुंचे, न संस्कार भूलेंगे और न ही धैर्य खोएंगे, नम्रता बनाए रखेंगे। उन्होंने कहा कि अच्छी बात है कि इन चुनाव में तीन बातें मिसिंग रही, महंगाई, भ्रष्टाचार और सेक्युलरिज्म, जिनको लेकर विपक्ष हमेशा मुद्दा बनाती थी। modi ने कहा कि देश की जनता ने एक फकीर की झोली में इतने वोटों से भर दी है, ये अपने आप में एक विश्व रिकॉर्ड बन गया है। इससे पहले पीएम modi और अमित शाह पार्टी मुख्यालय पहुंचे और उन्होंने पंडित दीनदयाल उपाध्याय और श्यामा प्रसाद मुखर्जी की प्रतिमा का माल्यार्पण किया। इसके बाद अमित शाह और पार्टी के अन्य नेताओं ने modi का मंच पर जोरदार स्वागत किया। इस दौरान काफी देर तक modi modi के नारे लगते रहे। अमित शाह ने भी ऐतिहासिक जीत के लिए देश की जनता के साथ साथ पार्टी के कार्यकर्ताओं को धन्यवाद दिया। साथ ही कहा कि देश की जनता ने कई प्रदेशों में 50% से ज्यादा वोट दिए। कई राज्यों में congress सहित कई पार्टियों के खाते भी नहीं खुले। लोगों ने परिवारवाद को नकार दिया है। बता दें कि लोकसभा चुनाव परिणाम में एनडीए को प्रचंड बहुमत मिला है और फिर से modi के नेतृत्व में सरकार बनने वाली है एनडीए की। भाजपा भी 272 का जादुई आंकड़ा पार कर चुकी है और पूर्ण बहुमत के साथ दूसरी बार नरेंद्र modi के नेतृत्व में सरकार बनने वाली है। आपको बता दें कि गैर कांग्रेसी सरकार लगातार दूसरी बार बनने का यह देश में पहला मौका है जब कोई गैर कांग्रेसी पार्टी लगातार दूसरी बार पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाने जा रही है।
पहले एग्जिट पोल के रुझान आए, कुछ लोगों को रुझान हजम नहीं हुए और मैं आश्चर्यचकित हूं, 21 परिवारवादी पार्टियों ने पूरा दिल्ली सर पर उठा लिया था। घूम घूम कर एक दूसरे को मिलने जाता था, दूसरा तीसरे को, चौथा पांचवें को, छठा सातवें को। उनको लगता था कि ये एग्जिट पोल गलत पड़ने वाला है और ईवीएम के अंदर हम मनभेद मतभेद खड़ा कर कर जनता में भ्रांति फैलाएंगे। मगर मित्रों, आज जब जनादेश आया तब एग्जिट पोल से भी आगे जनादेश ने भारतीय जनता पार्टी को जीता। 21 परिवारवादी पार्टियां जो दिल्ली में घूम घूम करती थी, मैं इनको इतना ही सलाह देना चाहता हूं और विशेषकर चंद्रबाबू नायडू को कि इतना परिश्रम अगर आपने वोट प्राप्त करने के लिए किया होता तो आपका खाता शायद खुल जाता।
2019 लोकसभा का जनादेश हम सब देशवासियों के पास नए भारत के लिए जनादेश लेने के लिए गए थे। आज हम देख रहे हैं देश की कोटि कोटि नागरिकों ने इस फकीर की झोली को भर दिया। इस लोकतंत्र के उत्सव में लोकतंत्र के खातिर जिन जिन लोगों ने बलिदान दिया है, जो लोग घायल हुए हैं, उनके परिवारजनों के प्रति मेरी संवेदना प्रकट करता हूं और लोकतंत्र के इतिहास में लोकतंत्र के लिए मरना, ये मिसाल आने वाली पीढ़ियों को प्रेरणा देती रहेगी। 21वीं सदी है, ये नया भारत है।
ये चुनाव का विजय, कोई कहता है modi modi modi, ये modi का विजय नहीं है। ये देश में ईमानदारी के लिए तड़पते हुए नागरिक की आशा आकांक्षाओं का विजय है। 21वीं सदी के सपनों को लेकर के चल पड़े नौजवान का विजय है। ये विजय आत्मसम्मान, आत्मगौरव के साथ एक शौचालय के लिए तड़पती हुई उस मां का विजय है। ये विजय उस बीमार व्यक्ति का है जो 4-4, 5-5 साल से पैसों के अभाव में उपचार नहीं करवा पा रहा था, जिसका आज उपचार हो पाया, उसके आशीर्वाद की विजय है। ये विजय देश के उन किसानों की है कि जो पसीना बहा करके राष्ट्र के पेट भरने के लिए अपने पेट को भी परेशान करते रहता है और खुद जहमत उठाता रहता है, ये उसकी विजय है। भाइयों बहनों, हमारे देश में ये चुनाव ऐसा हुआ, वरना आपने देखा होगा 30 साल तक लगातार देश में विशेष रूप से, वैसे ये ड्रामेबाजी तो लंबे समय से चल रही है, एक ऐसा प्रिंटआउट, एक ऐसा टैग फैशन हो गई थी, कुछ भी करो उसको लगा लो, आपके गंगा स्नान करने जितना पुण्य मिल जाता था। उस टैग का नाम था, और पूरी तरह नकली, उस टैग का नाम था सेक्युलरिज्म। और नारे लगते थे, सेक्युलर एक हो जाओ, सेक्युलर।